राजनीति विज्ञान विषय में हम लोग HIMACHAL PRADESH ASSISTANT PROFESSOR 2022 का प्रश्न पत्र हल कर रहे थे। इसके पहले भाग में हमने 35 प्रश्नों का अध्ययन किया था। अब हम इसके दूसरे भाग में शेष प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। छत्तीसवां प्रश्न है, किस शक्ति के आधार पर उच्चतम न्यायालय व्यवस्थापिका का तीसरा सदन बन जाता है? यानी कि भारत का जो उच्चतम न्यायालय है वो किस आधार पर व्यवस्थापिका का तीसरा सदन बन गया है? हम जानते हैं कि व्यवस्थापिका के दो सदन होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा, और यहाँ पर एक तीसरा सदन उच्चतम न्यायालय भूमिका निभा रहा है। किस कारण से, कौन सी ऐसी प्रक्रिया है जिसके कारण या कौन सा ऐसा अधिकार है जिसके कारण जो उच्चतम न्यायालय है वह व्यवस्थापिका का तीसरा सदन बन गया है? इसके विकल्प हैं सलाह देने का अधिकार, अपील सुनने का अधिकार, न्यायिक पुनरावलोकन का अधिकार और चौथा है विधि की उचित प्रक्रिया। इसका सही उत्तर है जुडिशियल रिव्यू, न्यायिक पुनरावलोकन के आधार पर। आप जानते हैं कि विधायिका के द्वारा बनाया गया कोई कानून यदि संविधान की अवहेलना करता है तो फिर न्यायपालिका उसे रद्द कर सकती है न्यायिक पुनरावलोकन के शक्ति के कारण। तो यहाँ पर विकल्प को जुडिशियल रिव्यू के कारण जो है उच्चतम न्यायालय व्यवस्थापिका का तीसरा सदन बन गया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसकी अध्यक्षता एक गैर सदस्य द्वारा होती है? इसके विकल्प हैं उच्चतम न्यायालय, लोकसभा, राज्यसभा, मंत्रिपरिषद। आप जानते हैं राज्यसभा का जो अध्यक्ष होता है वह पदेन होता है। उपराष्ट्रपति जो हैं वह राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष होते हैं और गैर सदस्य होते हैं, क्योंकि उपराष्ट्रपति राज्यसभा के सदस्य नहीं होते हैं। तो यहाँ पर विकल्प ग राज्यसभा इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है अड़तीसवां, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीश का कार्यकाल कितना होता है? इसके विकल्प हैं चार वर्ष, छह वर्ष, सात वर्ष, नौ वर्ष। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय यानी कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के न्यायाधीश का कार्यकाल नौ वर्ष का होता है। हम जानते हैं कि ICJ international court of justice जो कि संयुक्त राष्ट्र संघ का एक अंग है, इसका मुख्यालय हेग नीदरलैंड में है। इसमें पंद्रह न्यायाधीश होते हैं और इन न्यायाधीशों का जो कार्यकाल होता है वह नौ वर्ष का होता है। उनतालीसवां प्रश्न है, इनमें से कौन सी अमेरिका की राजनीतिक व्यवस्था की विशेषता नहीं है? यहाँ पर हमें बताना है कि अमेरिका में कौन सी व्यवस्था नहीं पाई जाती है। पहला है फिलिबस्टरिंग, दूसरा है जेबी निषेधाधिकार, तीसरा है सामूहिक उत्तरदायित्व, चौथा है सीनेट का शिष्टाचार। जब आप इन व्यवस्थाओं को देखते हैं तो फिलिबस्टरिंग आप जानते हैं कि बोलने का अधिकार किसी विधेयक को रोकने के लिए सीनेट के सदस्यों को असीमित बोलने का अधिकार होता है, तो उस पर कोई सीमा नहीं होती है। फिलिबस्टरिंग को हम एक किस्म से फालतू बोलना भी कह सकते हैं, फालतू बोलना यानी कि फिलिबस्टरिंग करना। तो सीनेट के सदस्य बहुत ज़्यादा किसी विधेयक पर बोलकर उस विधेयक को डिले करते हैं ताकि वह पास ना हो सके। तो ये अमेरिका में पाया जाता है। पॉकेट वीटो, ये भी निश्चित अधिकार भी अमेरिका की व्यवस्था है। सीनेट का शिष्टाचार, ये भी अमेरिका का व्यवस्था की व्यवस्था है। लेकिन अमेरिका में सामूहिक उत्तरदायित्व, कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटीज का सिद्धांत नहीं पाया जाता है, क्योंकि वहां पर कार्यपालिका, व्यवस्थापिका और न्यायपालिका जो है वह सेपरेशन ऑफ पावर के सिद्धांत पर काम करती है। जबकि ब्रिटेन और भारत दोनों देशों में संसदीय व्यवस्था है और यहाँ पर जो कार्यपालिका होती है वो विधायिका के प्रति सामूहिक रूप से जिम्मेदार उत्तरदायित्व होती है। इसलिए सामूहिक उत्तरदायित्व का सिद्धांत ब्रिटेन और भारत जैसे संसदीय प्रणाली वाले देशों में पाया जाता है, न कि अमेरिका की अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था में। तो यहाँ पर विकल्प ग जो है इसका सही उत्तर है। चालीसवां प्रश्न है, राजनीतिक संस्कृति का अभिप्राय है, यानी कि पॉलिटिकल कल्चर का क्या अर्थ है? इसके विकल्प हैं संस्कृति की राजनीति, दूसरा है राजनीतिक मूल्य, विश्वास और दृष्टिकोण, तीसरा है राजनीति में संस्कृति महत्वपूर्ण है, चौथा है राजनीति की संस्कृति। जब हम पॉलिटिकल कल्चर की बात करते हैं तो political values, political beliefs, political attitudes, ये सभी जो हैं पॉलिटिकल कल्चर कहलाते हैं। तो राजनीतिक मूल्य, विश्वास और एटीट्यूड्स जो हैं वो सभी जो हैं पॉलिटिकल कल्चर के अंतर्गत आते हैं। विकल्प ख इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन संसद के दोनों सदनों की कार्रवाई में भाग ले सकता है? इसके विकल्प हैं भारत का मुख्य न्यायाधीश, उपराष्ट्रपति, सॉलिसिटर जनरल, अटॉर्नी जनरल। इसका सही उत्तर है महान्यायवादी। महान्यायवादी सदन संसद के दोनों सदनों की कार्रवाई में भाग ले सकता है, क्योंकि यह भारत सरकार का वकील होता है, भारत सरकार का पक्ष रख सकता है और किसी भी न्यायालय में भारत सरकार की पक्ष रखने के लिए वह तैयार रहता है। लेकिन कभी भी यह भारत सरकार के खिलाफ केस नहीं लड़ता है। यह व्यक्तिगत केस भी लड़ सकता है और संसद के दोनों सदनों की कार्य में भाग ले सकता है, लेकिन इसे मतदान का अधिकार नहीं होता है, यह वोटिंग में भाग नहीं लेता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। बयालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन संसद की लोक लेखा समिति के अध्यक्ष का नाम मनोनीत करता है? इसके विकल्प हैं प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, लोकसभा का अध्यक्ष, राज्यसभा का सभापति। इसका सही उत्तर है लोकसभा का अध्यक्ष। आप जानते हैं लोक लेखा समिति में 22 सदस्य होते हैं, 15 लोकसभा से और 7 राज्यसभा से। तो इसका जो अध्यक्ष होता है वो विपक्ष का होता है, विपक्ष का नेता होता है। तो लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा उसका नाम मनोनीत किया जाता है। विकल्प ग इसका सही उत्तर है।
तैतालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन अराजकतावादी नहीं था? यानी कि यहाँ पर चार विचारकों के नाम हैं, हमें बताना है कौन अराजकतावादी नहीं था। इसके विकल्प हैं क्रोपोटकिन, बाकुनिन, प्रूधो, कांट। जब हम क्रोपोटकिन, बाकुनिन और प्रूधो को देखते हैं, ये तीनों ही विचारक जो हैं अराजकतावादी है, लेकिन कांट जो है, एमेनुअल कांट जो है वह आदर्शवादी विचारक हैं। तो विकल्प घ कांट जो है इसका सही उत्तर है। चौवालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन खाद्य सुरक्षा के चार स्तंभों में शामिल नहीं है? यहाँ पर चार विकल्प हैं, हमें बताना है कि कौन खाद्य सुरक्षा के चार स्तंभों में शामिल नहीं है। इसके विकल्प हैं विकास, उपलब्धता, पहुंच, स्थिरता। तो जब हम खाद्य सुरक्षा के चार तत्वों की बात करते हैं तो उसमें चार तत्वों में जो है स्टेबिलिटी, यूटिलाइजेशन, खाद्य की पहुंच और खाद्य की उपलब्धता। तो स्थिरता, यहाँ पर स्थिरता, पहुंच, उपलब्ध, ये तीन जो हैं खाद्य सुरक्षा के चार स्तंभों में शामिल हैं, लेकिन उसमें विकास यानी कि डेवलपमेंट शामिल नहीं है। तो यहाँ पर विकल्प को इसका सही उत्तर है। इस प्रश्न की व्याख्या दे सकते हैं। फूड अवेलेबिलिटी यानी कि खाद्य की उपलब्धता, एक्सेस ऑफ फूड यानी कि खाद्य की पहुंच, यूटिलाइजेशन यानी कि उसका उपयोग और स्टेबिलिटी यानी कि स्थिरता, ये चार जो हैं खाद्य सुरक्षा के स्तंभ हैं। इनको आप नोट कीजिएगा, इन चारों को कभी इन चारों के बारे में पूछा जा सकता है। पैंतालीसवां प्रश्न है, नारीवादी लेखक, यहाँ पर रिक्त स्थान है, का तर्क है कि यथार्थवादी सिद्धांत पितृसत्ता का समर्थन करता है। इसके विकल्प हैं Rosemary Grant, J K Rowling, Indira Gandhi, Sarojini Naidu. आप जानते हैं कि जो यथार्थवादी सिद्धांत है वह पितृसत्ता का समर्थन करता है, ऐसा बहुत से विचारकों का तर्क है। और यहाँ पर जो चार विकल्प दिए हैं उस पर सही उत्तर है रोजमेरी ग्रांट। तो रोजमेरी ग्रांट ने भी कहा है कि जो यथार्थवादी सिद्धांत है वो पितृसत्ता का समर्थन करता है। आपने यहाँ तक भी सुना होगा कि मार्गेंथाऊ के यथार्थवादी के सिद्धांत जो हैं, छह सिद्धांत हैं, उनका जो है ट्रांसलेट किया है टिकनर ने मातृसत्ता के रूप में छह सिद्धांत उसके बनाए हैं, वो टिकनर ने कर रखे हैं, वो भी एक नारीवादी विचारक हैं। तो यहाँ पर जो नारीवादी विचारक हैं रोजमेरी ग्रांट, इसका सही उत्तर है। छियालीसवां प्रश्न है, कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र संघ की उपनिवेशवाद समिति का प्रथम अध्यक्ष था? इसके विकल्प हैं भारत, यूएसए, स्वीडन, जापान। इसका सही उत्तर है भारत। भारत उन्नीस सौ बासठ में संयुक्त राष्ट्र संघ की उपनिवेशवाद समिति का प्रथम अध्यक्ष था।
सैतालीसवां प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र शब्द किसने गढ़ा? इसके विकल्प हैं Franklin D Roosevelt, de Tocqueville, Henry Hart, Ernest Barker. जो संयुक्त राष्ट्र शब्द जो शब्द गढ़ा था वह फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट, जो कि अमेरिकन राष्ट्रपति थे, उनके द्वारा गढ़ा गया है। आप जानते हैं कि यूएनओ को बनाने में जो है अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, रूस, इनकी भूमिका मुख्य मानी जाती है। तो मुख्यतः तो इसमें America, France, sorry, America, Britain और रूस हैं। तो यहाँ पर जो अमेरिकन राष्ट्रपति फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट हैं, उन्होंने संयुक्त राष्ट्र शब्द दिया था। और द्वितीय विश्व युद्ध के बाद अंतर्राष्ट्रीय शांति की स्थापना के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की गई थी। आप जानते हैं 24 अक्टूबर 1945 को। अड़तालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक कार्ल मार्क्स द्वारा नहीं लिखी गई है? यहाँ पर चार पुस्तकों के नाम है, हमें बताना है कौन सी पुस्तक कार्ल मार्क्स की नहीं है। इसके विकल्प हैं the poverty of philosophy, the communist manifesto, Das Kapital, philosophy of history. यहाँ पर poverty of philosophy, communist manifesto और दास कैपिटल, ये तीनों ही पुस्तक जो हैं कार्ल मार्क्स के द्वारा लिखी गई हैं। लेकिन ये जो चौथी किताब है द फिलोसफी ऑफ हिस्ट्री, ये किताब जो है हीगल ने लिखी है। ये आपको याद रखना है, हीगल एक आदर्शवादी विचारक थे, उन्होंने ये किताब लिखी है द फिलोसफी ऑफ हिस्ट्री। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस विचारक के अनुसार ध्रुवीकृत बहुलवादी प्रणाली राजनीतिक गतिहीनता को जन्म देती है और कभी-कभी लोकतंत्र को ही छिन्न भिन्न कर देती है? यानी कि एक विचारक ऐसे हैं जिनका मानना है कि जो बहुलवादी प्रणाली है, ध्रुवीकृत बहुलवादी प्रणाली है, वो राजनीतिक गतिहीनता को जन्म देती है और लोकतंत्र को भी छिन्न भिन्न कर देती है। इसके विकल्प हैं सार्टोरी, दुवर्जर, लेनिन, आर मिसेल्स. इसका सही उत्तर है सार्टोरी। ये कथन जो है सार्टोरी का है कि ध्रुवीकृत बहुलवादी प्रणाली राजनीतिक गतिहीनता को जन्म देती है और कभी-कभी लोकतंत्र को ही छिन्न भिन्न कर देती है। थोड़ा सा आप स्टेटमेंट को याद करने की कोशिश कीजिएगा। पचासवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस पुस्तक में एस ई फाइनर इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि संवैधानिक प्रणाली की स्थिरता दो बातों, वैधता और सहभागिता पर निर्भर करती है? यानी कि फाइनर का मानना है कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम है, संवैधानिक सिस्टम है, वो दो बातों पर निर्भर करता है, एक तो वैलिडिटी यानी कि वैधता और दूसरा पार्टिसिपेशन। इसके विकल्प हैं द, ये जो चार किताबों के नाम दिए हैं, द हिस्ट्री ऑफ गवर्नमेंट, दूसरा है the history of government from the earliest times, तीसरा है द मैन ऑन हॉर्सबैक और चौथी किताब है कंपैरेटिव गवर्नमेंट। ये कथन जो ऐसी फाइनर ने दिया है, उनकी पुस्तक उन्नीस सौ बासठ में लिखी हुई द मैन ऑन हॉर्सबैक में ये कथन उन्होंने दिया था। विकल्प गो इसका जो है सही उत्तर है विकल्प गो, द मैन ऑन हॉर्सबैक।
इस पुस्तक इस पुस्तक को उन्नीस सौ बासठ ये प्रकाशित हुई थी। इसका पूरा नाम कभी कभी पूछा जाता है, इसका पूरा नाम क्या है, तो ये भी आपको याद करना है, the man on horseback the role of the military in politics. The role of the military in politics, ये पूरा इसका नाम है, the man on horseback the role of the military in politics. इक्यानवा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने प्लेटो को मुक्त समाज का शत्रु घोषित किया है? यहाँ पर चार विकल्प हैं, Leo Strauss, Hannah Arendt, Berlin, Karl Popper. इसका सही उत्तर है कार्ल पॉपर। आप जानते हैं कि कार्ल पॉपर ने कार्ल मार्क्स को, प्लेटो को और हीगल को मुक्त समाज का शत्रु कहा है। उनकी एक पुस्तक है एनिमीज ऑफ ओपन सोसाइटीज, तो उसमें इन्होंने प्लेटो को, हीगल को और कार्ल मार्क्स को मुक्त समाज का शत्रु घोषित किया है। अगला प्रश्न है, सामाजिक न्याय का निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिमान सही ढंग से सुमेलित नहीं है? यहाँ पर सामाजिक न्याय के चार प्रतिमान दिए हैं, हमें बताना है कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है। पहला है स्वीकृत अधिकारों का संरक्षण, डेविड ह्यूम। दूसरा है योग्यता के अनुरूप वितरण, हर्बर्ट स्पेंसर। तीसरा है उपयोगिता के अनुरूप वितरण, एफ ए हेयक। चौथा आवश्यकता के अनुरूप वितरण, पीटर क्रोपोटकिन। तो जब आप डेविड ह्यूम को पढ़ेंगे तो उन्होंने कहा है कि स्वीकृत अधिकारों का संरक्षण होना चाहिए, इसी को हम न्याय कहेंगे। हर्बर्ट स्पेंसर ने कहा कि योग्यता के अनुसार न्याय वितरण होना चाहिए, वही न्याय है। और पीटर क्रोपोटकिन ने कहा कि आवश्यकता के अनुरूप वितरण होना चाहिए। तो यहाँ पर क, ख और घ तो सही है, लेकिन ग वाला विकल्प उपयोगिता के अनुरूप वितरण हो, एफ ए हेक का स्टेटमेंट नहीं है। यहाँ पर विकल्प ग जो है सही इसका नहीं दर्शाया गया है। अगला प्रश्न है, सी राइट मिल्स ने द पावर एलिट, जो कि उन्नीस सौ छप्पन में लिखी गई पुस्तक है, में कुलीनों का सामान्य विश्लेषण प्रस्तुत किया। यानी कि सी राइट मिल ने किस देश का अध्ययन किया या किस देश की प्रणाली का अध्ययन किया और अपनी पुस्तक द पावर एलिट में उसका विवरण दिया है। इसके विकल्प हैं, पहला है उत्तरी अमेरिका और पाश्चात्य यूरोप के विकसित पूंजीवादी विश्व में, दूसरी है उत्तरी अमेरिका, पश्चिमी यूरोप और जापान के विकसित पूंजीवादी राष्ट्रों में, तीसरा है यूएसए के विकसित पूंजीवाद में, चौथा है पूरी पूंजीवादी दुनिया में। तो सी राइट मिल्स, आप जानते हैं उन्होंने पुस्तक लिखी द पावर एलिट, सख्त अभिजन। कई बार मिलान की भी एक प्रश्न पूछा जाता है, सख्त अभिजन किसकी पुस्तक है? सी राइट मिल का। तो उन्होंने जो इसमें सामान्य विश्लेषण प्रस्तुत किया है वो यूएसए के विकसित पूंजीवाद का किया है। विकल्प ग इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, आइडियोलॉजी एंड यूटोपिया नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? यहाँ पर चार विकल्प हैं, George Lucas, Karl Mannheim, डेस्ट the Tracy और कार्ल पापर। तो इसका सही उत्तर है कार्ल मैनहाइम। कार्ल मैनहाइम ने आइडियोलॉजी एंड यूटोपिया जो पुस्तक लिखी थी, उन्नीस सौ उनतीस में पुस्तक प्रकाशित हुई थी। और अब यहाँ पर जो और नाम है कार्ल पापर, इसके बारे में अभी चर्चा कर चुके हैं। इन्होंने the open societies, enemies of open society पुस्तक लिखी थी और विचारधारा शब्द सबसे पहले ट्रेसी ने दिया था। तो इस तरह से जब आप कोई क्वेश्चन करते हैं, पढ़ते हैं, तो उसकी जो और विचारक हैं उनको भी थोड़ा सा अध्ययन कीजिएगा कि ट्रेसी शब्द हमने कहाँ सुना था। विचारधारा शब्द में सबसे पहले आइडियोलॉजी शब्द का प्रयोग ट्रेसी ने किया था। कार्ल पॉपर की पुस्तक enemies of the open societies ये हमने भी पढ़ी थी। और यहाँ पर एक क्वेश्चन और हमको ऐड हो गया कि आइडियोलॉजी एंड यूटोपिया नामक पुस्तक जो है वह कार्ल मैनहाइम ने लिखी थी। तो कभी ये पुस्तकें जो है जब मिलान के लिए आती हैं तो बड़ा अच्छा लगता है, उस समय हमारा पूरा प्रश्न ठीक हो जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक सही है? यहाँ पर चार कथन दिए हैं, हमें बताना है कौन सही है। पहला है कैबिनेट यानी कि मंत्रिमंडल शब्द भारतीय संविधान में उल्लिखित है। दूसरा है कैबिनेट शब्द भारतीय संविधान में केवल अनुच्छेद चौहत्तर में उल्लिखित है। तीसरा है कैबिनेट शब्द भारतीय संविधान की नौवीं अनुसूची में उल्लिखित है। और चौथा है कैबिनेट शब्द भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन में उल्लिखित है। तो जब आप इन चारों विकल्पों को देखोगे तो कैबिनेट शब्द भारतीय संविधान में उल्लिखित है, बिल्कुल सही है। और ये कैबिनेट शब्द जो है आपको मिलेगा अनुच्छेद तीन सौ बावन में। तो यहाँ पर क और घ जो है ये दोनों विकल्प यहाँ पर सही हैं कि अनुच्छेद तीन सौ बावन में जो है कैबिनेट शब्द दिया गया है, भारतीय संविधान में है, तो क और घ इसका सही उत्तर है। अब थोड़ा सा इस प्रश्न की व्याख्या पढ़ लेते हैं। तीन सौ बावन हम जानते हैं राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियां हैं, तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन, तीन सौ साठ। तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा होती है। तीन सौ छप्पन के तहत किसी राज्य की व्यवस्था यदि संविधान के अनुसार नहीं चलती है तो वहां पर राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है और तीन सौ साठ वित्तीय आपातकाल होता है। अब हम यहाँ पर तीन सौ बावन के बारे में पढ़ते हैं। यदि राष्ट्रपति को यह समाधान हो जाता है कि कोई गंभीर आपात विद्यमान है जिससे भारत या उसके राज्य क्षेत्र के किसी भाग की सुरक्षा युद्ध या बाह्य आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह के कारण खतरे में है, तो उद्घोषणा के द्वारा संपूर्ण भारत या उसके राज्य क्षेत्र के ऐसे भाग में वह इस उद्घोषणा को लागू कर सकेगा। ये राष्ट्रपति की शक्ति है। अब यहाँ पर थोड़ा सा और आगे देखिए, यहाँ पर बाहरी आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह ये शब्द है। पहले आंतरिक गड़बड़ी भी था। आप जानते हैं कि इंदिरा गांधी ने उन्नीस सौ पचहत्तर में आंतरिक गड़बड़ी शब्द के आधार पर आपातकाल लगाया था, लेकिन अब उसकी जगह पर जो है सशस्त्र विद्रोह शब्द को वहां पर जोड़ा गया है। तो अब खंड दो में देखिए, जारी उद्घोषणा को जो है बदला जा सकता है या रद्द किया जा सकता है कैबिनेट के द्वारा, ठीक है ना। तो यहाँ पर खंड तीन को देखिए, राष्ट्रपति खंड एक के तहत कोई उद्घोषणा या ऐसी उद्घोषणा को अलग करने वाली उद्घोषणा तब तक जारी नहीं करेंगे जब तक कि केंद्रीय मंत्रिमंडल यानी कि प्रधानमंत्री और उसके जो नियुक्त कैबिनेट रैंक के अधिकारी या मंत्री होते हैं, जब तक कि उसे लिखित रूप में सूचित नहीं करेंगे। आप जानते हैं कि अनुच्छेद तीन सौ बावन तब तक नहीं लगाया जाता है जब तक प्रधानमंत्री और उसकी कैबिनेट जो है लिखित रूप से जो है राष्ट्रपति को नहीं कहेंगे कि आपातकाल लगाना है, तब तक वो नहीं लगता है। तो कैबिनेट शब्द यहाँ पर आया था कि अनुच्छेद तीन सौ बावन में एस कैबिनेट के तहत ही जो है तीन सौ बावन लगाया जाएगा, क्योंकि तीन सौ बावन का प्रयोग जब 1975 में किया गया था इंदिरा गांधी के द्वारा तो ऐसा माना जाता है कि उस समय कैबिनेट को भरोसा में नहीं लिया था और इंदिरा गांधी ने फखरुद्दीन अली अहमद को जो है आपातकाल लगाने के लिए कह दिया था। तो यहाँ पर चौथा वाला स्टेटमेंट देखिए, इस अनुच्छेद के अधीन जारी की गई प्रत्येक उद्घोषणा संसद के प्रत्येक सदन के समक्ष रखी जाएगी। ये भी प्रश्न कई बार आ गया है कि जब उस उद्घोषणा को वापस लेना है या उसको रद्द करना है तो या उसको आगे बढ़ाना है तो किसकी अनुमति लेनी पड़ेगी आपको? तो संसद की। तो ये प्रश्न पूछा जाता है कि संसद की अनुमति से जो है ही जो है उसको आगे बढ़ाया जाएगा। तो चौथे को हम दोबारा पढ़ लेते हैं। इस अनुच्छेद के अधीन जारी की गई प्रत्येक उद्घोषणा संसद के प्रत्येक सदन के समक्ष रखी जाएगी और जहाँ वह किसी पूर्ववर्ती उद्घोषणा को वापस लेने वाली उद्घोषणा नहीं है, वहाँ एक माह के समाप्ति के परिवर्तन में नहीं रहेगी, जब तक कि इस अवधि के समाप्ति से पहले उसे संसद के दोनों सदनों के संकल्पों द्वारा अनुमोदित नहीं कर दिया जाता है। तो आप एक माह तक तो लगा सकते हो कैबिनेट की। अगर आपको एक माह से आगे बढ़ाना है उसको तो आपको संसद से उसको पास कराना पड़ेगा। संसद मतलब लोकसभा और राज्यसभा, तभी वो उद्घोषणा आगे बढ़ेगी। बहुत अच्छा प्रश्न है और कई बार ये पूछा भी जाता है कि अगर उस उद्घोषणा को जो आगे बढ़ाना है तो किस तरह से बढ़ाया जाएगा और एक माह, एक जो समय है वो एक माह है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और जबकि अनुच्छेद तीन सौ छप्पन और 360 के लिए दो माह का समय होता है कि दो माह तक आप लगा सकते हो, उसके बाद संसद से आपको उसको अनुमोदित करना पड़ेगा। सत्तावनवां प्रश्न है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 105 का क्लॉज वन निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो इसके चार विकल्प हैं। संसद की कार्रवाइयों की जाँच करने के संबंध में, दूसरा है संसद में विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता से, तीसरा है संसदीय बैठकों की कार्रवाइयों को प्रकट करने पर रोक से, और चौथा है संसद किसी न्यायालय में सदन की किसी भी कार्रवाई के संबंध में गवाह नहीं होंगे। जब अनुच्छेद 105 को आप पढ़ोगे तो ये संसद में विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता से संबंधित अनुच्छेद है। तो यहाँ पर विकल्प ख, अनुच्छेद 105 जो है, ये प्रश्न जो पूछा गया है कि अनुच्छेद 105 का क्लॉज वन जो है वो संसद में विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता से संबंध है। यानी कि एक इसमें हम कह सकते हैं कि संसद के सदनों के जो सदस्य हैं, वो जो समितियाँ हैं, उनके एक किस्म का विशेषाधिकार इसमें हम देखते हैं कि उनके जो बोलने का तरीका है या जो विचार विमर्श वहाँ पर करते हैं, अपना विचार रखते हैं, तो वो अनुच्छेद 105 एक के तहत उनको विशेषाधिकार है। आप इस प्रश्न की व्याख्या पढ़ सकते हैं।
संसद अनुच्छेद 105 संसद के सदनों और उसके सदस्यों और समितियों की शक्तियाँ, विशेषाधिकार आदि हैं इसमें। इस संविधान के प्रावधानों और संसद की प्रक्रिया को विनियमित करने वाले नियमों और स्थायी आदेशों के अधीन संसद में बोलने की स्वतंत्रता होगी, यानी कि बोलने की स्वतंत्रता होगी। क्लॉज वन में लिखा है। दूसरे में लिखा है, संसद के किसी सदस्य के विरुद्ध संसद या उसकी किसी समिति में उसके द्वारा कही गई किसी बात या दिए गए किसी मत के संबंध में किसी न्यायालय में कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी और कोई भी व्यक्ति संसद के किसी सदन द्वारा उसके प्राधिकार के अधीन किसी रिपोर्ट, मत, पत्र या कार्रवाई के प्रकाशन के संबंध में इस प्रकार उत्तरदायी नहीं होगा। तीसरा लिखा है, अन्य मामलों में संसद के प्रत्येक सदन की तथा प्रत्येक सदन के सदस्यों और समितियों की शक्तियाँ, विशेषाधिकार और अनुमतियाँ ऐसी होंगी जो समय समय पर संसद द्वारा विनियमित होंगी। तो इस तरह से आप इनको आप पढ़ लीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट जो है अनुच्छेद है भारतीय संविधान का। उनसाठवां प्रश्न है, अपने संविधानों के वर्गीकरण में अरस्तु ने प्रदर्शित किया है कि कुलीन तंत्र का विकृत रूप है। यानी कि आप जानते हैं कि अरस्तु ने एक सौ अट्ठावन देशों के संविधानों का जो है अध्ययन किया, उसके बाद उन्होंने तुलनात्मक पद्धति को विकसित किया था और यहाँ पर उन्होंने तीन प्रकार के जो है सरकारों का वर्णन किया था कि किस तरह से सरकारें चलती हैं, शासन का वर्णन किया था। तो हमें बताना है कि कुलीन तंत्र का विकृत रूप क्या होता है। तो अल्पतंत्र, संयत प्रजातंत्र, लोकतंत्र, राजतंत्र। तो इसका सही उत्तर है अल्पतंत्र। तो अरस्तु ने कहा था कि कुलीन तंत्र का जो विकृत रूप होता है वह अल्पतंत्र होता है। इस प्रश्न की आप व्याख्या देखिए, यहाँ पर देखिए अरस्तु ने किस तरह से जो है विभाजन किया है। रूल बाय वन, एक व्यक्ति का शासन जब होता है जो अच्छा होता है, सामान्य होता है, उसे हम राजतंत्र मोनार्की कहते हैं। लेकिन यही जब बिगड़ जाता है तो इसे हम निरंकुश तंत्र तंत्र टिरेनी बोलते हैं। कुछ लोगों का शासन, रूल बाय फ्यू, एरिस्टोक्रेसी, कुलीन तंत्र, अगर यही बिगड़ जाता है तो यह अल्पतंत्र बदल जाता है। बहुत से लोगों का शासन पॉलिटी, और अगर यह बिगड़ जाता है तो इसे हम भीड़ तंत्र या डेमोक्रेसी बोलते हैं। तो यानी कि अरस्तु और प्लेटो जो हैं दोनों ही जो हैं डेमोक्रेसी के आलोचक रहे हैं। डेमोक्रेसी को अच्छा नहीं मानते थे, लोकतंत्र के आलोचक रहे हैं। उन्होंने पॉलिटी का तो समर्थन किया था लेकिन डेमोक्रेसी का कभी भी समर्थन नहीं किया था। तो आपको ये एक व्यक्ति का शासन, कुछ व्यक्तियों का शासन और बहुत से व्यक्तियों का शासन किस तरह से अरस्तु ने विभाजित किया, उसको आपको पढ़ना है। और नीचे जो बातें लिखी है, अरस्तु के अनुसार यदि संप्रभुता एक व्यक्ति में रहती है तो वह राजतंत्र है और इसका विकृत रूप निरंकुश तंत्र टायरनी है। यदि संप्रभुता आबादी के एक छोटे से अल्पसंख्यक हिस्से में रहती है तो इसे हम कुलीन तंत्र या अभिजात वर्ग कहते हैं। लेकिन यदि यह क्या होती है, अपने स्वार्थों के लिए काम करने वाले अल्पसंख्यक वर्ग के पास चली जाती है तो इसे हम अल्पतंत्र कहते हैं। यदि संप्रभुता की शक्ति जनसंख्या के बड़े हिस्से में निवास करती है तो इसे हम पॉलिटी यानी कि राजनीति कहते हैं। और जब यह इसका विकृत रूप हो जाता है, बहुत से लोगों में बढ़ जाती है, तो इसे हम क्या बोलते हैं, लोकतंत्र या भीड़ तंत्र।
अगला प्रश्न है, six livres de la Republique नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? इसके विकल्प हैं हॉब्स, प्लेटो, ग्रोसियस, जीन बोदा। ये किताब जीन बोदा की है। जीन बोदा ने 1576 में इस किताब, यह किताब प्रकाशित हुई थी जीन बोदा की, six livres de la Republique. तो ये आपको याद रखनी है। एक रिपब्लिक पुस्तक जो है प्लेटो ने लिखी है, और अगर six livres de la Republique पूछा जाता है तो ये जीन बोदा की पुस्तक है। आंतरिक संप्रभुता के जनक माने जाते हैं जीन बोदा, और जब हम बाह्य संप्रभुता की बात करते हैं तो ग्रोसियस। तो कुछ नाम आपको याद रखने हैं, आंतरिक संप्रभुता जीन बोदा और बाह्य संप्रभुता ग्रोसियस। अगला प्रश्न है, किसने कहा है कि दैवी कानून ईश्वर द्वारा अपनी मानव सृष्टि के लिए निर्धारित कानून है? इसके विकल्प हैं Saint Augustine, John Austin, Thomas Aquinas, Burke. इसका सही उत्तर है जॉन ऑस्टिन। जॉन ऑस्टिन ने कहा कि दैवी कानून ईश्वर द्वारा अपनी मानव सृष्टि के लिए निर्धारित कानून है। जॉन ऑस्टिन का ये स्टेटमेंट है। अगला प्रश्न है, कौटिल्य द्वारा दिए गए विदेश संबंधों के संचालन में कौन सी नीति सम्मिलित नहीं है? यहाँ पर चार नीतियां हैं, संधि, विग्रह, संश्रय, विजिगीषु। तो जब आप कौटिल्य के छह सिद्धांतों को पढ़ेंगे विदेश नीति के, संधि, विग्रह, यान, आसन, द्वैध भाव और संश्रय। तो यहाँ पर संधि, विग्रह, संश्रय ये तो हैं, तो आपको ये भी याद रखना कि छह हैं। अन्य जो हैं आपका आसन है, यान है और द्वैध भाव है, उसमें विजिगीषु शामिल नहीं है। तो यहाँ पर विकल्प गौ जो है, घ जो है विजिगीषु इसका सही उत्तर है। इसके आप व्याख्या देख सकते हैं। विदेश नीति के छह पहलू बताए हैं। सिक्स फोल्ड थ्योरी बोलते हैं हम इसको अंग्रेजी में, six fold theory of Kautilya, संधि, विग्रह, यान, आसन, द्वैध भाव और संश्रय या समाश्रय इसको बोलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस विचारक ने सार्वजनिक और निजी प्रशासन के बीच अंतर का समर्थन किया है? यहाँ पर चार विचारकों के नाम है। हमें बताना है कि वो कौन से विचारक हैं जिन्होंने कहा है कि सार्वजनिक और निजी प्रशासन के बीच अंतर होता है। तो यहाँ पर चार जो विचारक हैं, साइमन, स्टैम्प, एप्पलबी, फॉलेट। तो यहाँ पर आप देखोगे तो साइमन, स्टैम्प और एप्पलबी ये तीन विचारक ऐसे हैं जिन्होंने कहा कि सार्वजनिक और निजी प्रशासन के बीच अंतर रहता है। एमपी फॉलेट ने इसका समर्थन नहीं किया था। तो एक, दो, तीन इसका सही कोट है। चौसठवां प्रश्न अगला, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले बीस वर्षों में किसने तीन बार इसकी अध्यक्षता की? यानी कि तीन बार जो है इसके अध्यक्ष रहे। इसके विकल्प हैं सुरेंद्र नाथ बनर्जी, दादा भाई नौरोजी, गोपाल कृष्ण गोखले, मोतीलाल नेहरू। इसका सही उत्तर है दादा भाई नौरोजी। अठारह सौ छियासी में उसके बाद अठारह सौ तिरानवे में और उसके बाद 1906 में 1906 में तीन बार जो है दादा भाई नौरोजी पहले बीस वर्षों में। तो आप मान, आप देख लीजिए अठारह में राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी, उसके बाद पहले बीस वर्षों में तीन बार जो है दादा भाई नौरोजी को इसका अध्यक्ष बनने का मौका मिला था। अगला प्रश्न है, सामाजिक विज्ञान में अनुसंधान अवलोकन से प्रारंभ होता है और अवलोकन से समाप्त होता है, यह किसने कहा था? इसके विकल्प हैं Young, Sidney Webb, Martin Kaplan, John Rawls. सामाजिक विज्ञान में अनुसंधान यानी कि रिसर्च अवलोकन से यानी कि ऑब्जर्वेशन से प्रारंभ होता है और ऑब्जर्वेशन में ही समाप्त हो जाता है, ऐसा मानना है सिडनी वेब का। विकल्प क इसका सही उत्तर है सिडनी वेब। अगला प्रश्न है, वह पहला नियम था जिसके आधार पर ब्रिटेन में लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना की गई थी। इसके चार विकल्प हैं, पीपुल्स अधिनियम, पुपर पुअर लॉ अधिनियम, मैग्ना कार्टा और इनमें से कोई नहीं। तो ब्रिटेन का जो पहला लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना का जो नियम पारित हुआ था वो पुअर लॉ अधिनियम के द्वारा पारित हुआ था। पुअर लॉ अधिनियम इसका सही उत्तर है। तो आज के इस प्रश्न पत्र में जो कि आपका HIMACHAL PRADESH ASSISTANT PROFESSOR 2022 का प्रश्न पत्र है, इसके पहले भाग में हमने 35 प्रश्नों का अध्ययन किया था और शेष प्रश्नों का अध्ययन हमने पार्ट दो में किया है। कुछ प्रश्न इसके हटा दिए गए थे आयोग के द्वारा, तो उन प्रश्नों को हमने शामिल नहीं किया है। ये सभी प्रश्न आपके लिए महत्वपूर्ण हैं और आगामी आपकी जो प्रतियोगी परीक्षाएं हैं उसमें ये प्रश्न पूछे जा सकते हैं। हमारा प्रयास है कि कम समय में आपको प्रश्नों की व्याख्यात्मक विवेचना हम आपके सामने प्रस्तुत करें, लेकिन त्रुटिवश कुछ प्रश्नों की व्याख्या हम नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि वीडियो लंबी हो जाती है, और लेकिन फिर भी प्रयास रहता है कि सभी प्रश्नों की व्याख्या की जाए और आप सभी प्रश्नों का जो है गहनता से अध्ययन कीजिएगा, क्योंकि सभी प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं और आपके लिए महत्वपूर्ण हैं और बार-बार प्रश्न रिपीट होते हैं। ये जानकारी आपको होनी चाहिए। UGC NET, SET, TGT, PGT और अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए सभी प्रश्न महत्वपूर्ण हैं। आज के इस प्रश्न पत्र में इतना ही। धन्यवाद।